नमस्कार दोस्तों, Israel palestine जैसा कि आपको पता होगा तीन महीने पहले काफ़ी ज़्यादा एक war जैसा माहौल हो गया था, लेकिन उसके बाद से यहाँ पर वापस से Israel के द्वारा एयर स्ट्राइक किया गया है Gaza पट्टी पर। यहाँ पर आप देख सकते हो Israel bombs weapon sites in Gaza after border clashes. तो इसके वीडियो में हम जानेंगे कि यहाँ पर कौन से बॉर्डर क्लैश की हम बात कर रहे हैं जिसकी वजह से Israel ने यहाँ पर बॉम्बिंग की है, और ओवरऑल कॉन्टेक्स्ट से समझने की कोशिश करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो सिंपली आपको हमारे ऐप को डाउनलोड करना है। वहां पर जाएंगे तो हमारे जितने भी कोर्सेज हैं UPSC, स्टेट पीसीएस, बैंक्स, सभी कुछ आपको काफ़ी अफोर्डेबल रेट्स में मिल जाएगा। चलिए देखते हैं एग्जैक्टली हो क्या रहा है, हम क्यों इसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। देखिए यहाँ पर बताया जा रहा है कि इजरायली वॉर प्लेन्स के द्वारा Gaza के अंदर बॉम्बिंग की गई है क्योंकि बॉर्डर पर कुछ clashes हो गया था। अब जैसा कि आप इस मैप में देख सकते हो, ये Israel का पूरा मैप आप देख पा रहे होगे। आ, इसकी जो कैपिटल है, ध्यान रखिएगा, ज़्यादातर जो देश हैं वो जैसे एम्बेसी वगैरह हो गया वो सब कुछ तेल अवीव में रखते हैं, क्योंकि जो jerusalem आप देखोगे यहाँ पर ये अभी भी काफ़ी ज़्यादा विवादित पूरा प्लेस है। तो Israel चाहता है कि जो उसकी कैपिटल हो jerusalem में हो, चाहे वेस्टर्न वाला पार्ट हो या फिर ईस्टर्न वाला, एक पूरा जो है वो उसके पास होना चाहिए। इनफैक्ट डोनाल्ड ट्रंप के दौरान आपको याद होगा वहां पर डिसाइड किया गया था कि जो अमेरिका की एम्बेसी है उसको jerusalem शिफ्ट कर दिया जाएगा। लेकिन यहां पर आप देख सकते हो सदर्न साइड में ये Gaza strip आपको दिख रहा होगा। ये स्ट्रिप क्यों है? क्योंकि ये लंबा सा स्ट्रिप जैसा आपको दिख रहा होगा, इसीलिए Gaza strip कहते हैं। और इसकी यहाँ पर जो मेन सिटी है Gaza city, वो नदर्न साइड में है। तो जो पूरा यहाँ पर प्रोटेस्ट हो रहा था वो बेसिकली नदर्न साइड में आपको इस साइड बॉर्डर पर देखने को मिलेगा। और मैं प्रोटेस्ट के बारे में आपको बताऊंगा आगे कि ये प्रोटेस्ट एग्जैक्टली क्या था। लेकिन प्रोटेस्ट के बाद यहां पर कुछ लोग घायल हो गए, जैसे कि बताया गया कि palestine के तेरह साल का बच्चा घायल हो गया था। इजरायली फोर्सेस की तरफ से भी उनका जो एक पर्सन है वो भी यहां पर काफी ज्यादा क्रिटिकली इंजर्ड हो गया है। इन सारी चीजों को देखते हुए Israel ने कहा कि हम Gaza पट्टी के अंदर जो hamas के वेपन साइट्स हैं, मतलब कि Israel तो यही कहता है ना हमेशा कि यहां पर जो hamas है वो टेररिज्म टेररिज्म से रिलेटेड एक्टिविटीज करता है, तो उसके जो साइट्स हैं उसको यहां पर बॉम्बिंग करने की कोशिश की गई है Israel के द्वारा। तो चलिए यहां पर अब सबसे पहले आपको आपके मन में क्वेश्चन आएगा कि ये प्रोटेस्ट था क्या, मतलब कि ये एग्जैक्टली चल क्या रहा था। देखिए सैटरडे की बात है, सबसे पहले क्या हुआ कि hamas ने यहां पर प्रोटेस्ट बुलाया। क्यों? क्योंकि बावन इयर्स पहले दैट इज 1969 में अल अक्सा मॉस्क, अब ये अल अक्सा मॉस्क कहाँ है? जैसे कि आपको पता है ये Israel का मैप अगेन आप देख सकते हो, ये jerusalem है जो उसकी म्युनिसिपैलिटी है, ये ईस्टर्न jerusalem कहते हैं। ये वाला पार्ट अगर आप देखोगे ये ईस्टर्न jerusalem वाला पार्ट है। और राइट साइड में आप देख सकते हो यहाँ पर ईस्टर्न jerusalem में यहाँ पर आपको जो अल अक्सा मॉस्क है ये आप देख पाओगे, यहाँ पर अल अक्सा मॉस्क देखने को मिलता है। तो 1969 में क्या हुआ था कि एक ऑस्ट्रेलियन एक्सट्रीमिस्ट था जिसका नाम था डेनिस रोहन, उसके द्वारा अल अक्सा मॉस्क के अंदर आग लगा दिया गया था। और उसकी वजह से क्या हुआ कि काफी जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं अल अक्सा मॉस्क के अंदर वो डिस्ट्रॉय हो गई थी। और इसी को लेकर जो hamas है वो हर साल यहां पर प्रोटेस्ट करता रहता है। तो यही सेम प्रोटेस्ट बताया जा रहा है कि जो नदर्न साइड है Gaza strip का, जहां पर यह बॉर्डर है Israel और Gaza का, वहां पर प्रोटेस्ट किया जा रहा था। और इसी को लेकर जो hamas है वो उसका भी बयान आया था कि अल अक्सा मॉस्क एक रेड लाइन है हमारे लिए, और अगर किसी भी प्रकार का यहाँ पर वॉयलेंस किया जाता है तो हम उसको बर्दाश्त नहीं करेंगे। और और हमेशा से इसी को लेकर आपको पता है कि अल अक्सा मॉस्क को लेकर जो प्रॉब्लम है वो चलती रहती है। तो ये जो पूरा प्रोटेस्ट चल रहा था, यहाँ पर इल्जाम लगाया जा रहा है कि palestine की तरफ से यहाँ पर जो बॉर्डर है, मैंने आपको बॉर्डर दिखाया ना, तो कुछ ओपनिंग होल्स वगैरह होते हैं। ये जो बॉर्डर आप देख रहे हो यहाँ पर, तो कई सारे बैरिकेड्स वगैरह जो भी कुछ करना है आपके तार वगैरह वो लगाए हुए हैं, लेकिन जो ओपनिंग होल्स है वहां पर से बताया जा रहा है कि hamas के लोगों ने यहाँ पर इजरायली फोर्सेस के ऊपर अटैक करने की कोशिश की और जो क्राउड वगैरह था उन्होंने भी अटैक किया। इन सारी चीजों को देखते हुए जो palestine के फोर्सेज हैं उन्होंने भी यहां पर शूट कर दिया। तो I hope कि आप समझ रहे होंगे। अब इस तरह की चीजों में किसी को पता नहीं होता कि पहले israel ने यहां पर शूट किया है या फिर palestine की तरफ से पूरा प्रॉब्लम स्टार्ट हुआ है, लेकिन जो भी है ये प्रोटेस्ट के दौरान ही आपका सारी चीजें चल रही थी। फिर इसके अंदर क्या होता है, प्रोटेस्ट की वजह से hamas के अंदर जो उनकी हेल्थ मिनिस्ट्री है उनका कहना है कि हमारा जो तेरह साल का बच्चा है वो बहुत ही क्रिटिकली कंडीशन में आ गया है और इकतालीस सिविलियंस इंजर्ड हुए हैं वहां पर, ऐसा बताया गया है। israel की तरफ से बोला गया है कि उनका जो इक्कीस साल का स्नाइपर है उसको यहाँ पर काफी क्रिटिकली वुंड हुआ है, चोट लगी है और क्रिटिकल कंडीशन में है, उसको रिस्क ऑफ लाइफ है। अब वो बचता है कि नहीं वो एक पूरा मामला अलग है, लेकिन ये सारी चीजें जब हुई इसको लेकर यहां पर जो पुलिस कमिश्नर है उनका फिर बयान आया कि जो भी कुछ बॉर्डर के ऊपर हो रहा है वो सही नहीं है, उसे हमें रिस्ट्रेन करना चाहिए, अदरवाइज जो सिचुएशन है वो वापस से तीन महीने पहले जो हमने देखी थी वो कभी भी स्टार्ट हो सकती है। देखिए कोई भी जो war टाइप की चीजें हैं वो छोटी चीजों से स्टार्ट होती हैं और फिर वो बड़े में फैल जाती हैं। उसके बाद यहां पर कुछ देर के बाद खबर आया, आप देख सकते हो सात आठ घंटे पहले का ये पूरा ट्वीट है इजरायली एयरफोर्स के द्वारा कि जो भी यहां पर बॉर्डर पर किया गया hamas के द्वारा उसके रिटेलिएशन में हमने यहां पर जो hamas टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है उनके मैन्युफैक्चरिंग स्टोरेज जो साइट्स हैं उनको डिस्ट्रॉय किया है। और israel के द्वारा इल्जाम लगाया गया कि ये जो hamas ऑर्गेनाइजेशन है वो Gaza के अंदर लो, जो लोग रह रहे हैं सिविल, सिविलियन पॉपुलेशन, उनको यहां पर गुमराह करने की कोशिश करता है और टेरर एक्टिविटीज में भेजने की कोशिश करता है। और ये सारी चीजें अगर आप देखोगे, मैंने आपको बताया कि जो इलेवन डेज का पूरा आपका war जैसा सिचुएशन हुआ था मई के अंदर, और उसमें भी अल अक्सा मॉस्क को लेकर ही पूरा विवाद हुआ था। अल अक्सा मॉस्क आपको याद होगा उस समय इल्जाम लगाया गया hamas के द्वारा कि जो सिक्योरिटी फोर्सेज हैं israel की, उन्होंने यहां पर घुसने की कोशिश की, लोगों को मारने की कोशिश की। और इसी को लेकर फिर आपको याद होगा कि जो इजरा-, जो iron dome वगैरह टेक्नोलॉजी है उसके माध्यम से यहां पर जो भी रॉकेट्स लॉन्च किए जा रहे थे hamas के द्वारा उसको प्रोटेक्ट किया जा रहा था israel को। लेकिन इन सारे बीच ये जो, जो भी कुछ हुआ है उसमें एक और मामला सामने आता है। बेसिकली जो मई के महीने में हुआ था, पूरे ग्यारह दिन तक चला था पूरा war जैसा सिचुएशन, उसके बाद से क्या होता है कि आपको पता है कि israel के अंदर जो सरकार है वो बदल जाती है और नेफ्ताली बेनेट इस समय हेड कर रहे हैं, वो प्रेसिडेंट हैं, सॉरी प्राइम मिनिस्टर हैं israel के इस समय। तो यहां पर उनके ऊपर इल्जाम ये लग रहा था काफी लंबे समय से कि जो भी एड मिलता है, क्योंकि hamas, अगर आप पूरा gaza strip देखोगे तो काफी ज्यादा नुकसान हुआ है वहां पर, जो बिल्डिंग्स वगैरह हैं वो पूरी ध्वस्त हो गई हैं, तो उनके पास काफी सारे एड आ रहे थे इंटरनेशनली, स्पेशली कतर से।
तो कतर से जो भी यहाँ पर एड आना था, पैसा हो जो भी कुछ हो, उसको यहाँ पर Israel रोक रहा था, ऐसा इल्जाम लगाया जा रहा था। और इवन और भी कई देशों से जो की रिकंस्ट्रक्शन मटेरियल है वो भी Israel आने नहीं दे रहा था, ऐसा बार बार इल्जाम लगाया जा रहा था। लेकिन अभी जस्ट थर्सडे की ही बात है, यहाँ पर Israel और कतर के बीच में, दोनों के बीच में एग्रीमेंट हुआ है और ये कहा गया है कि ठीक है, अगर कतर कोई भी मदद करना चाहता है तो वो कर सकता है, लेकिन Israel के ओवरसाइट में ये सारी चीजें होनी चाहिए। देखिए, Israel को यहां पर यह डर है कि अगर कोई भी पैसा ट्रांसफर होता है Gaza strip के अंदर तो वो hamas गलत इस्तेमाल करेगा उसका, तो वहां पर जो लोगों को नुकसान हुआ है Gaza पट्टी में, उन्हीं के पास डायरेक्टली पैसा जाए, इसके लिए एग्रीमेंट हुआ है Israel और कतर के बीच में। और यहां पर जो करीब बताया जा रहा है कि 479 मिलियन डॉलर आगे आने वाले दिनों में gaza strip के अंदर आएगा और ये पैसा यूएन के माध्यम से डायरेक्टली Gaza के फैमिली को दिया जाएगा और Israel उसके ऊपर निगरानी रखेगा ताकि वो पैसा जो है वो hamas के हाथों में ना आ सके। तो ये पूरी सारी चीज़ें आपको देखने को इस समय मिलेंगी और लेट्स होप कि वहां पर शांति अभी भी बनी रहे, वापस से चीज़ें और ज़्यादा एस्केलेट ना हो जाएं। अभी के लिए जो लेटेस्ट खबर यही थी कि Israel ने एयर स्ट्राइक किया था Gaza पट्टी पर, ये मैंने आपको यहां पर बता दिया है। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या आप बता सकते हो कि Palestine 194 कैंपेन ये एग्जैक्टली है क्या? What is Palestine 194 campaign? इसका जो राइट आंसर है, देखिए आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ पर आप हमारे ऐप को डाउनलोड करिए, सभी कुछ आपको काफी अफोर्डेबल रेट्स में मिल जाएंगे। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.